असलाम अलेकूम बच्चों, क्या हाल है आप लोग का उमीद करती हूँ कि आप लोग सब ख्यादियत से हुँगे आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी चंबेली बूप चंबेली बूप का सबक नंबर छे बेटा, हमने कल क्या पढ़ा था? कल हमने पढ़ा था डाल, डाल, जाल, रे, अडे, जे, से इनको हमने लिखके देखा था कि कौन सा हर्फ कौन सी नाइन पे आता है तो बेटा हमने देखा था कि इनकी इव्दिदाइशकाल नहीं होती आज हम पढ़नेंगे हमारा सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, तोएं, जोएं क्या पढ़नेंगे सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, तोएं, जोएं, आईन, वईन आज हम हमारे आठ अलफाज पढ़नेंगे अब हम देखते हैं कि बेटा कौन साल अफ़ल हर्फ कौन सी नाइन पे आता है बेटा सबसे पहले हम लिखेंगे सीन क्या लिखेंगे सीन, सीन के कितने दंदाने होते हैं बेटा सीन के दो दंदाने होते हैं और ये नीचे वाली ती लाइन उपे आता है उसके बाद शीन, शीन के भी बेटा शीन भी इसी तरह ही होता है लेकिन इसके उपर तीन नुक्ते होते हैं उसके बाद बीटा स्वाद क्या होता है स्वाद के शकल ये है और इसी तरह का होता है लेकिन उसके ऊपर एक नुकता होता है उसके बाद होता है नहीं होता है जो हमने हमने डाला था टे के ऊपर और डाल के उपर और अड Eyes के उपर बेटा जो आइन है वो नीचे वाली तील नाइनों पर होता है फिर वाइन फिर वाइन भी नीचे वाली तील नाइनों पर होता है लेकिन इसके उपर एक नुकता होता है बेटा अब हम देखते हैं कि इनकी इप्तदाइशकाल क्या होती है सीन की इप्तदाइशकाल है सिरफ उ यह शीन की इप्तदाइशकाल है इसके उपर दीन लुपते होते हैं यह भी दर्मियान वाली दीन दो लाइनों में आती है यह स्वाद की इप्तदाइशकाल है यह ज्वाद की इप्तदाइशकाल है तोएं की कोई इप्तिदाई शकल नहीं होती जोएं की कोई इप्तिदाई शकल नहीं होती आईन की इप्तिदाई शकल जैसे हम लोग हमजा डालते हैं यह आईन की इप्तिदाई शकल होती है और आईन की इप्तिदाई शकल भी ऐसी ही होती है लेकिन इसके उपर एक नुपता होता है वेट ये था आज का इमारा सबक हुआ है इसका उमीद करते हूं कि आप लोगों को नहीं एच्छे तरीके से समझा उब और पहले वाला जितना भी हमने किया और अप अगर आप बहुत बहुत क्या रखे?